प्रश्न यह है कि समान नागरिक सहीता उत्राखंड दोहजार चौबिस विदेहक को इस सदन की एक प्रवर समय इतिहास गड़ने जा रहा है प्रश्न यह है कि समान नागरिक सहीता उत्राखंड दोहजार चौबिस विदेहक पर विचार किया जाए जो मानने सदस इसके पक्ष में हो क्रिपया हा कहें जो मानने सदस इसके विरोध में हो क्रिपया नहीं कहें हां कि संक्यादि के अता प्रस्ताफ स्वीकृत हुआ बैठिये बैठिये यूसीसी बिल पास हो गया उत्राखन विधान सबा में ध्वानी मत से यूसीसी बिल पास हुआ सबसे पहले एसीम पुश्कर सिंग धामी ने इस बिल पर चर्चा के बाद सारी बाते रखी और उसके बाद ध्वानी मत के जरीए ये बिल पास हुआ है तो बड़े काबर UCC लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है उत्राखंड ध्वनिमत से उत्राखंड के अंदर UCC बिल दो हजार चॉबस पास हो गया मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी ने वस्तार से इस पर चर्चा की और उसके एक एक पहलू को सामने रखा और जैसे द्वनिमत से बिल पास हुआ भारत माता की जै के नारे सदन में लगने लगे एक कुछ साथ सदन के अंदर देखा गया एक बर आपको फिर से लिए जलते हैं सदन मानिय अदेख जी आपकी अनुग्या से समान नागरिक सहीता उत्राखंड 2024 विदेख को पारित करने की मैं अनुग्या चाहता हूँ प्रश्न यह है कि समान नागरिक सहीता उत्राखंड 2024 विदेख को पारित किया जाए जो मानिय सदस इसके पक्ष में हो क्रिपया हां कहें जो मानिय सदस इसके विरोध में हो क्रिपया नहीं कहें हां की संक्या दखे अतव विदेख पारित कुआ सुना आपने उत्राखंड ने इतिहास रच दिया है देश में पहला ऐसा राज्य जहाँ पर UCC लागू होगा वो उत्राखंड है विधान सभा से ये पास हो चुका है बिल दुवानिमत से पास हुआ और जैसे ही पारित हुआ UCC 2024 बिल सदन के अंदर नारेवाजे शिरू हो गई CM PUSHKAR SINGH धामी ने भी हाथ जोड़कर सभी को धन्यवाद कहा CM PUSHKAR SINGH धामी जिन्होंने इस बिल को रखा सदन के पटल पर और उसके बाद दो दिन की चर्चा के बाद आज सारी जानकारियां मुख्यमंत्री ने रखी विस्तार से बताया कि आखिर ये बिल क्या है किस तरह से ये समाज में परिवर्टन ला सकता है एतिहासिक परिवर्टन ला सकता है किसी भी धर्म लिंग सारे बातों को समान करते हुए एक समान खानून सब के लिए होगा पुश्कर सिंग्धामी ने ये बिल देश को राह दिखाएगा क्योंकि आज देश इस्तर पर UCC की बात होती है बेहन बेटियों के साथ अन्याय खत्म होगा ये अधिकार देने वाला बिल है बहुत से प्राधान इसमें किये गए है लिविन रिलेशन से लेकर तालाग से लेकर महिलाओं को अधिकार देने तक जिसमें गोद लेने पिता की संपत्ती में उत्तर अधिकार को शामिल करने से लेकर इन सभी अधिकारों को पुखता करेगा महिलाओं को वो ताकत देगा ताकि वो समाज में किसी भी प्रकार का शोशन महसूस ना कर पाए कानून की आड़ में कम से कम कोई उन्हें न दबा पाए UCC बिल पास हो गया है उत्राखंट से और इसी के साथ उत्राखंट पहला राज्य बन गया है सभी नागरिकों को मौलेक अधिकारों के साथ साथ बहन बेटियों के साथ जो कई सतरों पर अन्याय होता है कानून की आड़ में वो सभी खत्मोगा क्योंकि महिलाओं को विशेश अधिकार दिये जा रही है इस बिल के तहट हाला कि जो तराखंट में विपक्षिदल है कॉंग्रिस उसका ये कहते हूँ विरोध कर रही है कि बिल को पढ़ने का वक्त कम मिला चर्चा के लिए हमें नहीं पूछा गया और इसी लिए इस बिल में क्या है और क्या नहीं है इस पर फिलाल स्पष्ट को नहीं है उसने अपना स्टैंड साथ नहीं किया है लेकिन देश की कुछ विपक्षी पार्टीों के नेता जरूर UCC का विरोध कर रहे हैं इसको एक कौम के खिलाफ बता रहे हैं समविधान के खिलाफ बता रहे हैं लेकिन इस सब के बीच इसका मसौदा जो विधान सभा में रखा गया उस पर चर्चा हुई और ध्वनिमत से ये बिल पास हो गया देव भूमी ने इतिहास रच दिया सबसे ज़्यादा जो फोकस है वो है बहन बेटियों के अधिकारों को बरकरार रखने का सभी नागरी को कि मौलिक अधिकार भी बरकरार रखे गये हैं मौलिक अधिकारों से कोई छेड़खानी नहीं की गई है और साथ ही सीम पुषकर सिंग्धामी ने इस पर अपनी बात रखते हुए कई सवाल भी उठाएं उन्होंने कहा कि पहले समान अधिकार क्यों नहीं दिया गया ये एक बड़ा सवाल है जातियों को बाट कर अब तक क्यों रखा गया ये बड़ा सवाल है उनका दावा है कि U पंथ संप्रदाय से अलग UCC सभी को समान अधिकार देता है संतान के भी बात कही गई है कि संतान वैद हो अवैद हो सबको बराबर का अधिकार हुगा दिपांकर हमारे सयोगी इस वक्त हमारे साथ जोड़ चुके हैं दिपांकर UCC से बिल पास हो गया सदन के अंदर अब आ जा रहा है और अब UCC पास हो चुका है जिसका इंतजार चौब 12 फरवरी 2022 के बाद से था और आज 7 फरवरी 2024 यानी दो साल के भीतर भीतर ये उन्यों सिविल कोड आप उत्राखंड में लागू हो जाएगा अभी क्यूंकि विर्हांसावा से अप्रूबल एक बड़ा अप् तो ये पूरी विवस्ता जिसका इंतजार सा 20 महीने तक इसमें वक्त लगा, कमिटी बनाई गई, सब कमिटीया बनी, पूरा इसका प्रारूप तयार किया गया और आज विधान समा ने इसे पास किया है और एक बड़ा कांग यहां पर उत्राखंड की तरफ से जिसे एतिहा सिक बता रहे हैं मुख्य मंतरी खुद और भारती जंता पार्टी के ऑफिस में उसे कुछ देर के बाद एक सम्मान समारों का करकम भी होने जा रहा है, जहां सबी विधायक मौज़ोद रहेंगे, मुख्य मंतरी वहाँ पर पहुचेंगे, तो बीचिपी का जो राष्टी ए क्या कॉंग्रेस विधायकों की एर्थे अब कोई रेक्शन आया है पास होने के बाद? तो इस तरह की डिबेट्स कॉंग्रेस की तरफ से रही, लेकिन हमने अभी जब देखा की मुख्य मंतरी के संबोदन के बाद जब पारित किया गया, तो हाँ और नाम है, तो नाक की कुछ आवाजें वहाँ पर नहीं थी, और कॉंग्रेस में खुलके इसके बुलत करने की किया, जी और ये तस्वीरे भी आ रही है, जहां पर महिलाएं जश्म मनाते में नजर आ रही है, बीजेपी कारे करता ये सबी जश्म मनाते दिख रही हैं,